हेलो स्टूडेंट्स, फिर से स्वागत है आपका Shalom Institute के यूट्यूब चैनल पर। और हमारी सीरीज जो चल रही है वो परसेंटेज की चल रही है और परसेंटेज की हमारी तीन क्लास हो चुकी हैं, part one, part two, part three, जिन पर हमारा पूरा फोकस था, जिस पर हम सारा का सारा फोकस कैलकुलेशन वाइज कर रहे थे। अब हम कंसेप्ट को आगे बढ़ाते हैं। परसेंटेज को आगे समझने के लिए या परसेंटेज के क्वेश्चन आपको करने के लिए आपको परसेंटेज के तीन बेसिक समझने होंगे और उनकी कुछ प्रैक्टिस करनी होगी, तभी हम परसेंटेज टॉपिक पर आ पाएंगे। अभी हम परसेंटेज टॉपिक पर नहीं आए, परसेंटेज का बेसिक सीख रहे हैं। अभी हम क्वेश्चन कतई नहीं करेंगे भाई परसेंटेज टॉपिक अभी कवर हो रहा है, अभी आप बेसिक समझ रहे हो। बेसिक समझकर यानी परसेंटेज के basic one, basic two, basic three कर कर फिर हम इस मैदान में आएंगे क्वेश्चन करने के लिए। क्लियर है? और उसमें भी टॉपिक वाइज करीबन आठ दस टॉपिक हैं। इवन आपको पाई ग्राफ भी इसी टॉपिक में करना है, जो पाई ग्राफ पाई चार्ट आता है वो भी आपको इसी में करना है, जिससे कि कोई चीज बाद में रहे नहीं कि आपको ये नहीं होगा बस आप परसेंटेज कर लिया तो पाई ग्राफ नहीं हुआ, पाई चार्ट नहीं हुआ, पाई चार्ट हो गया तो आप, आप बोलोगे कैटलेट्स डीआई नहीं हुई। ये सारी आपको साथ के साथ में चलते जाना है। क्लियर? कोई चीज छोड़नी नहीं है कि बाद के लिए कुछ अपन छोड़े। एक बार पूरा पैकेज परसेंटेज का हो जाए, चाहे अट्ठारह दिन लगे चाहे बीस दिन लगे, एक बार में पूरा ये कंप्लीट हो जाना चाहिए। आज का जो अब रेडी हो जाओ भाई, अपना नोट्स ले लो, जो भी आपका रजिस्टर है वो ले लो, पेन ले लो, साथ के साथ जैसे क्लास में लिखते हैं वैसे आप क्लास में लिखो। आपको तो फायदा ये, पॉज कभी भी कर सकते हो, कितना धीरे लिख सकते हो, कितना तेज लिख सकते हो। क्लियर है? सबसे अच्छी जो यूट्यूब का फायदा है कि आप पॉज कर सकते हो, चाय पीना चाहो तो चाय पी सकते हो, दोबारा देखना चाहो दोबारा देख सकते हो, कुछ और करना चाहो कर सकते हो, कहीं भी क्लास भगी नहीं जा रही, लेकिन आप नोट्स बनाकर साथ के साथ चलें। क्लियर है? तो आज की क्लास का अपना मैं इसको नाम दे रहा हूं बेसिक वन। जो क्लास में पढ़ते हैं उनको भी यही पता है कि मैं बेसिक वन से यहां पर स्टार्ट करता हूं। और मैं आपको यहां पर एक क्वेश्चन लिख देता हूं, आप चीज समझने की कोशिश करना कि बेसिक वन का मतलब क्या है। जैसे एक क्वेश्चन मैं बोलता भी जा रहा हूं, जो बोल के आप राइटिंग अगर मेरी समझ नहीं आए तो वो आप यूज कर सकते हो। मैं आपसे बोल रहा हूं कि एक आयत का, एक रेक्टेंगल का, एक आयत की एक भुजा बीस परसेंट बढ़ाने पर दूसरी भुजा कितने प्रतिशत कम की जाए कि क्षेत्रफल यानी एरिया पहले जितना ही रहे।
ही रहे। क्लियर है? मैं आपसे फिर बोल रहा हूँ, राइटिंग हो सकता है थोड़ी बहुत आपको समझ आ रही हो, थोड़ी बहुत नहीं आ रही हो, लेकिन आप आ, लिखना जानते हो तो मैं बोल रहा हूँ। एक आयत यानी रेक्टेंगल की लेंथ, लेंथ यानी भुजा को 20% बढ़ा दिया गया है, बढ़ा दिया गया है। पर दूस, अब क्वेश्चन आगे स्टार्ट हो रहा है, दूसरी भुजा को कितना प्रतिशत कम किया जाए कि क्षेत्रफल पहले जितना ही रहे, क्षेत्रफल पहले जितना ही रहे। मैं अब आपको समझाने के लिए या इसको क्वेश्चन को आपने लिख लिया होगा। मैं आपसे चीज ये क्वेश्चन बोला जा रहा है कि एक रेक्टेंगल है, उसकी एक लेंथ आपने 20% बढ़ा दी, तो ये दूसरी लेंथ कितनी परसेंट कम की जाए कि एरिया पहले जितना ही रहे। क्लियर है? तो कुछ बच्चों का आंसर जो इसमें आता है, आप खुद सोचो कि आपका आंसर आप तुरंत बोलोगे सब 20% कम कर दिया जाए। एक चीज आप मेरे को समझाओ, या मैं आपको एक चीज समझाने की कोशिश करता हूं कि कोई चीज 100 है, आपने उसको 10% बढ़ा दिया, कितनी हो जाएगी? 110। 10% बढ़ा दिया, परसेंटेज वाइज 10 हो गया और वैल्यू वाइज 10 बढ़ गया। अब मैं आपसे पूछूं कि इस 110 में से कितना परसेंट कम किया जाए कि वापस हम 100 पर पहुंच जाए, तो तुरंत बच्चा आंसर निकालता है और बोलता है कि सब 10% कम किया जाए। ये पॉसिबल नहीं है। आप 110 का 10% अगर आप निकालते हो, 102 का 110 का 10% निकालते हो तो वो वैल्यू वाइज कितना होता है? 11। और 11 अगर आप 110 में से करते हो कम तो 100 पर ना पहुंचकर आप कहां पर पहुंच जाते हो? आप 11 अगर कम करोगे तो 99 पर, 100 पर नहीं पहुंचोगे। यह है बेसिक वन कि परसेंटेज में एक ही स्टेप सेम वापस रिपीट नहीं किया जा सकता। जैसे दूसरा एग्जांपल लें कि अगर कोई चीज 100 है और आप उसको 10% कम करते हो तो आप कहां पर पहुंच जाते हो? 90 पर पहुंच जाते हो। अगर मैं अब वापस 100 पर पहुंचना चाहूं तो 10% बढ़ाकर मेरा काम नहीं होगा। क्लियर है कि 10% बढ़ा दूं तो 100 पर पहुंच जाऊंगा, क्योंकि 90 का जो 10% निकलेगा वो 9 आएगा और 9 ऐड करने पर मैं कहां पर पहुंचूंगा? 99 पर, ना कि 100 पर। ये चीज आपको आ रही है समझ में? क्लियर है कि 10% अगर आप इंक्रीज करते हो किसी चीज में तो वापस 10% डिक्रीज कर कर पहले वाली पोजीशन नहीं मिल सकती, आप कुछ ना कुछ कम पे रह जाओगे। आपने 10% डिक्रीज करा, कम करा, तो आप 90 पर पहुंच गए, 100 का अगर है तो वापस 10% बढ़ाकर 100 पर नहीं पहुंचा जा सकता। ये है बेसिक वन, परसेंटेज के अंदर ये यूज होता है। वैल्यू वाइज कोई दिक्कत नहीं है, वैल्यू वाइज वही चीज आएगी।
लेकिन आपके परसेंटेज वाइज चीज क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। किसी की कंपेयरिंग करनी है, कंपेयरिंग में भी देखो एक बार कि एक हरी है और एक राम है। हरी 100 है और राम इससे 10% ज्यादा है, तो कितना होगा, 110, 10% ज्यादा है भाई। राम बोल सकता है कि मैं हरी से 10% ज्यादा हूं, राम बोल सकता है कि मैं हरी से 10% ज्यादा हूं, लेकिन हरी ये नहीं बोल सकता कि वो 10% कम है, क्योंकि 10% कम कैसे हो सकता है, ये 100 थोड़ी है, ये तो 110 है, ये नहीं है होगा। क्लियर है? कंपेयरिंग जब किसी की दूसरे से तुलना की जाती है उसमें भी ये यूज होता है। तो पहली चीज बेसिक वन जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूं, इसका मतलब ये है कि परसेंटेज वो चीज है जिसमें अगर आप 10% 20% आगे बढ़ गए, वापस 10% या 20% लेकर उसी पोजीशन पर नहीं आया जा सकता। सेम स्टेप फॉलो कर कर परसेंटेज से पहली मैकेनिज्म पर नहीं पहुंचा जा सकता। इसलिए तो आपने लाभ हानि में सुना होगा, समझा होगा कि 10% लॉस पर पहले बेचा, फिर 10% प्रॉफिट पर बेचने पर हमेशा नो प्रॉफिट नो लॉस आप बोलते हो, वो नहीं होता, बल्कि क्या होता है, लॉस होता है हमेशा। उसमें परसेंटेज वाइज क्या होगा, लॉस होगा। वो कंसेप्ट यहीं से आता है। अब अपन अपने क्वेश्चन पर आते हैं कि अपना क्वेश्चन बोल रहा है एक रेक्टेंगल यानी आयत की भुजा को 20% बढ़ाने पर दूसरी भुजा को कितना प्रतिशत कम किया जाए कि क्षेत्रफल पहले जितना ही रहे। तो अपन 20% को पकड़ते हैं। 20% देखो कैसे करना है, समझना भाई बहुत सरलता से। 20% कितना होता है, 1/5। ये अपनी हमेशा वास्तविक स्थिति रहेगी। 1/5 की जो 5 है ये वास्तविक है, यानी 5 में आपने 1 जोड़ दिया है। 5 में अगर आपने 1 जोड़ दिया, मैं इधर कर रहा हूं आप इसे, इसको 20% का मतलब है, इधर देखना भाई बगल में कर रहा हूं, 1/5। क्लियर है? लेंथ को 20% बढ़ा दिया, यानी ओरिजिनल हमेशा ये रहेगा 5। 5 में अगर आपने 1 जोड़ दिया है तो कहां पर पहुंच जाएंगे, 6 पर। वापिस अगर आपको 5 पर पहुंचना है तो वैल्यू वाइज कितना घटाना होगा, 1। लेकिन किसमें से घटाना होगा, 6 में से। 6 में से जब 1 घटाएंगे तो इसको क्या बोलेंगे, 1/6। और 1/6 को परसेंटेज क्या बोलते हैं, 16 से 2/3। यानी आपने अगर रेक्टेंगल की लेंथ को 20% बढ़ा दिया है तो वापस उसी एरिया पर पहुंचने के लिए आपको दूसरी लेंथ को कितना कम करना पड़ेगा, 16 से 2/3% कम करना पड़ेगा। क्लियर है? एक और एग्जांपल से हम समझने की कोशिश करते हैं कि एक और एग्जांपल हम लेते हैं, एक और क्वेश्चन ले लेते हैं। मैं खुद ही बोल देता हूं और आप लिख लेना।
बेसिक वन का ही पहला क्वेश्चन है, या सॉरी दूसरा क्वेश्चन लिख रहा हूं मैं कि चीनी के दाम चीनी के दाम चौदह से दो बटा सात परसेंट कम होने पर, डिक्रीज होने पर एक व्यक्ति कितने परसेंट प्रतिशत चीनी अधिक लाएगा जबकि उसका खर्चा अपरिवर्तित रहे। उसका खर्चा अपरिवर्तित रहे। मैं फिर से बोल रहा हूं, चीनी के दाम चौदह से दो बटा सात परसेंट कम होने पर एक व्यक्ति कितने प्रतिशत चीनी अधिक लाएगा जबकि खर्चा उसका कैसा रहना चाहिए, अपरिवर्तित। बहुत सिंपल सा है। चौदह से दो बटा सात परसेंट को आप क्या बोलते हो, एक बटा सात। ये वास्तविक स्थिति है। कम का मतलब माइनस, यानी पहले अगर आप सात की चीनी खाते थे तो अब आप, पहले अगर सात की चीनी आती थी तो आज दम दा, दाम कम हो गए तो छह की आएगी। आप आ, कम नहीं कर रहे, उतनी ही चीनी खाना चाह रहे हो तो आज आप आ, उतने ही पैसे की चीनी खाना चाह रहे हो तो आपको ज्यादा चीनी मिलेगी। कितनी ज्यादा मिलेगी, एक ज्यादा मिलेगी। अब छह पे निकालना है और एक बटा छह को आप क्या बोलोगे, सोलह से दो बटा तीन। क्लियर? एक बटा छह को क्या बोलना पड़ेगा, सोलह से दो बटा तीन परसेंट अधिक चीनी आप खा पाओगे पहले जितने ही खर्चे में। क्लियर है? आ रही बात समझ में? ये आपका आंसर हो जाएगा। एक और करते हैं क्वेश्चन। राम की आय हरि की आय से तैतीस से एक बटा तीन प्रतिशत कम है, तो हरि की आय राम की आय से कितने प्रतिशत कितने प्रतिशत अधिक है? इतना सा क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है। क्लियर? एक बार पॉज करके कर ले, बहुत मामूली सा क्वेश्चन है। तैतीस से एक बटा तीन को आपको याद रखना है, एक बटा तीन होता है। राम की आय हरि की आय से, यानी हरि अपने पास कितना है? हरि अपने पास तीन है और राम आ, की कम है, राम की कम है तो राम कितना होगा? दो होगा। ये अपने पास हरि है और ये अपने पास राम है। क्वेश्चन बोल रहा है राम की आय हरि की आय से तैतीस से एक बटा तीन परसेंट कम है, यानी वो दो है। तो आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है हरि की आय राम की आय से, सामने वाले से कंपेयर करना है, राम की आय से कितना कम है? एक कम है, लेकिन किससे कम है? राम से कम है, सामने वाले से कम है, सॉरी सामने वाले से अधिक है। तो कितनी अधिक है? एक अधिक है, किससे अधिक है? दो से। राम क्या है? दो है, तो इसको आप क्या बोलोगे? पचास परसेंट। इस तरह का बेसिक वन की बात हो रही है। बेसिक वन का भी आप समझ लो एक पार्ट की बात हो रही है, बेसिक वन के दो पार्ट हैं, तो एक पार्ट की बात हो रही है जिसमें एग्जैक्ट पहले वाली पोजीशन पर आपको पहुँचना पड़ता है। क्लियर है? एक बार रिवाइंड करके देख लेना, मैं इसके और शॉर्टकट अभी थोड़ी देर में बता दूँगा या अगली क्लास में। अभी कुछ क्वेश्चन करते हैं जो आपकी प्रीवियस में आए हुए हैं। बेसिक वन पर टॉपिक भी है, बेसिक वन का ये पार्ट ए है, आप ए लिख लो। अभी एक और पार्ट आएगा इसका, अगली क्लास में आएगा। अब देखो वैसा का वैसा है, एक बार पॉज, आप इसको पॉज कर लो, मैं क्वेश्चन बोल देता हूं। यदि नीता का वेतन पायल के वेतन से 25% अधिक है तो पायल का वेतन नीता के वेतन से कितना प्रतिशत कम है? तो सभी बच्चे एक बार पॉज करके इसको आंसर निकाले। मैं उम्मीद करता हूं कि 100% जो इस वीडियो को देख रहे हैं उनका ये आंसर बच्चों जैसा होगा, बिगर पेन के आप निकाल सकते हो। क्लियर है? देखें भाई क्या आंसर आया, 25% पर पहुंचे, बहुत जल्दी तक आपको पहुँचना है एक बटा चार। क्लियर है? नीता का वेतन पायल के वेतन से 25% अधिक है, यानी पायल क्या है? चार, नीता क्या है? पांच है। ये याद रखना किसको किधर लेना है। ये है अपनी पायल, पायल से पहले कंपेयर करा है, और ये है अपनी नीता, नीता की अधिक है तो ज्यादा दिखनी चाहिए। क्लियर है? अब आपको पायल की कम देखनी है, एक कम है किससे? नीता से, तो एक कम है अगर नीता, और नीता क्या है अपनी? पांच, तो आप इसको क्या बोलोगे परसेंटेज वाइज? बीस परसेंट। क्लियर? आपके पास बीस परसेंट क्या हो गई? कम है। देखो मैच करो, सभी का आंसर ये सही आना चाहिए था। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर।
ए का वेतन बी के वेतन से 25% अधिक है तो बी का वेतन ए के वेतन से कितना प्रतिशत कम है? तो पहले वाला ही क्वेश्चन हो गया या नहीं हुआ? बिल्कुल सिंपल सा है, वही का वही क्वेश्चन, वही का वही आप आंसर आएगा, कहीं आपको कोई कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पर आपको ए लिख, ए का वेतन है और बी के वेतन से है तो ये यहाँ पर बी लिख दो और यहाँ पर ए लिख दो, अधिक है तो ये चार और ये पाँच है। अब कम होगा तो इससे होगा, एक कम है पाँच से, वही का वही आपका बीस परसेंट आंसर आएगा। वही रिपीट, ये सब मतलब रिपीट ही हुआ है क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं। किसी चीज की कीमत साठ परसेंट बढ़ने पर उसका उपभोक्ता में कितना प्रतिशत कम करे कि खर्चा नहीं बढ़े। दाम बढ़ गया है साठ परसेंट को कितना बोलेंगे, बीस का, ये बीस परसेंट का तीन गुना है भाई, यानी दाम जो पहले पांच था अब बढ़कर तीन बढ़कर कितना हो गया आठ। अब पहले जितना ही करना है तो आठ से आठ के, अगर पहले जितनी खाओगे तो आठ आएगा, लेकिन आप चाहते हो कि पांच में ही काम चल जाए तो आपको कितना कम करना पड़ेगा, तीन। किसमें से कम करना पड़ेगा, आठ। और तीन बटा आठ को आप क्या करते हो, कई बार आ चुका है भाई साढ़े सैंतीस परसेंट, तो आपका आंसर आएगा दूसरा साढ़े सैंतीस। ऐसे ना देखकर thirty seven point five percent दे रखा है। क्लियर है? आगे बढ़े। एक्स और वाई है तो एक्स की आय वाई से कंपेयर हो रहा है, एक्स की आय वाई से 20% अधिक है, 20% का मतलब एक बटा पांच। वाई अगर पांच है तो एक्स अपने पास कितना है, छह। ये तो पहली लैंग्वेज सॉल्व हो गई। अब y की आय x की आय से कितना प्रतिशत कम है, तो आप बोलोगे सब एक कम है, किससे कम है, x से कम है, तो इसको क्या बोलोगे आप, सोलह से दो बटा तीन। कितना आसान क्वेश्चन है, आप सॉल्व करने के लिए पेन की भी आवश्यकता नहीं है। ये वापस वैसा का वैसा ही आ गया कि 60% की वृद्धि होने पर चीनी का उपयोग कितना परसेंट कम करना चाहिए, तो ये आपका आंसर कितना आ जाएगा, साढ़े सैंतीस परसेंट। बस बच्चा यहाँ कंफ्यूज हो जाता है, ये आंसर चौथा कर ही आता है, साढ़े सैंतीस, पिचहत्तर बटा दो भी क्या होता है, साढ़े सैंतीस होता है भाई। इसको आप चाहे ऐसे लिख दो, चाहे आप इसको ऐसे लिख दो, तीनों चीज एक ही है, वही रिपीट हुआ है क्वेश्चन। क्लियर है? मैं थोड़ा इसका शॉर्टकट बता देता हूं। जैसे अगर यहां पर मैं वृद्धि लिख देता हूं और यहां पर कमी, शॉर्टकट में अगर आपको करना है कि अगर वृद्धि 20% होती है पहली वाली पोजीशन पे पहुंचने के लिए, यानी एक बटा पांच, वृद्धि का मतलब है एक बटा पांच, वृद्धि ऐसे लिख दो या ऐसे निशान लगा लो, तो आपको कितनी कमी करनी पड़ेगी। वृद्धि हो रही है तो कितनी कमी, वृद्धि में हमेशा एक और पांच जोड़ दो, ये तो हो जाएगा छह और ये एक बटा छह की कमी आएगी, जिसको आप क्या बोल सकते हो, सोलह से दो बटा तीन। चीज समझना भाई, ये आगे टाइम एंड स्पीड में भी आएगा। वापस देखो एक बार, अगर मैं यहां पर बोलूं कि किसी चीज में 25% की वृद्धि हुई है तो पहले जैसी पोजीशन पे पहुंचने के लिए कितनी कमी होनी चाहिए? अब चार और एक जोड़ दो, कितना हो जाएगा भाई, पांच, कि जोड़कर वही हो जाता है। आपको कमी एक ही करनी है, तो यहां पर अपने पास कितना हो जाएगा, बीस परसेंट। कमी को ऐसे दिखा दो, या मैं आपसे बोलूं जैसे ये देखो साढ़े सैंतीस परसेंट की वृद्धि हुई, साढ़े सैंतीस परसेंट आपको टेबल याद रहनी चाहिए। अब कमी कितनी होगी, अब वृद्धि हुई है तो आठ में तीन जोड़ दो, ये बन जाएगा ग्यारह, और तीन तो वैसा का वैसा ही रहेगा, तीन कमी करनी है तो आप इसको अब कमी बोल सकते हो। एक बटा ग्यारह की वैल्यू है तो उसको तीन से मल्टीप्लाई आप कर सकते हो। एक बटा ग्यारह की वैल्यू है तो आप उसको कितने से मल्टीप्लाई कर सकते हो भाई, सॉरी ग्यारह से एक बटा नौ ये है, इसको आप किससे मल्टीप्लाई कर देना, तैतीस से मल्टीप्लाई, तीन से मल्टीप्लाई कर देना, आपका आंसर आ जाएगा। तीन से अगर आप मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये तैतीस एक बटा तीन बटा नौ, या आप बोल सकते हो तैतीस से, जो भी इसका आपको कैलकुलेट करके देख लेना कितना आ रहा है, हाँ इतना ही करीबन आ जाएगा। तीन बटा ग्यारह की कमी करनी पड़ेगी, और एक बटा ग्यारह को आप क्या बोलते हो, एक बटा ग्यारह को आप क्या बोलते हो, उस हिसाब से देख लो। एक बटा ग्यारह को मेरे हिसाब से नौ बटा यहाँ सॉरी नौ से एक बटा ग्यारह बोलना पड़ेगा, इसको तीन से मल्टीप्लाई कर दो तो ये अपने पास आ जाएगा सत्ताईस एक बटा ग्यारह प्रतिशत। वो नहीं आएगा, वो नौ एक बटा नौ को बोलते हैं। क्लियर, इसमें मेरे को थोड़ा कंफ्यूजन हो गया था, इसको देखें भाई, क्लियर है। और आप देख सकते हो ये वृद्धि का हो गया। अगर कमी की बात की जाए, कमी और इधर वाला वृद्धि होगा। अगर चीनी के दाम एक बटा चार कम हो गए, यानी पच्चीस परसेंट कम हो गए, तो कितना आप ज्यादा उपयोग करोगे। अब कम के लिए यहां पर माइनस कर दो तीन और एक, ये आ जाएगा तैतीस से एक बटा तीन की वृद्धि हो जाएगी। <coughs> अगर मैं एक और एग्जांपल लूं कि एक बटा सात कमी हुई है, यानी एक बटा सात को बोलते हैं चौदह से दो बटा सात। कमी के लिए यहां पर अब माइनस होगा तो ये कितने हो जाएगा छह और ये एक, तो ये आ जाएगा सोलह से दो बटा तीन। ऐसे आप कुछ बना सकते हो जिससे कि आप वर्बली क्वेश्चन को सॉल्व कर सको। क्लियर है, वर्बली आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सको, ऐसा कुछ आप बना सकते हो और उनको अपन यूज कर सकते हैं। तो ये हमारा बेसिक वन का पार्ट वन था। क्लियर है, बेसिक वन का पार्ट वन था। कल वाली क्लास जो अब हमारी होगी वो बेसिक वन का ही पार्ट टू होगी। उसके अंदर एग्जैक्ट पहले जैसी पोजीशन पर नहीं पहुंचना है, थोड़ा सा आगे पीछे रहेगा, लेकिन एग्जैक्ट पहले जैसी पोजीशन पर नहीं पहुंचना। ये क्वेश्चन की डिमांड होगी, क्वेश्चन की लैंग्वेज से ही आपको पता चल जाएगा। जैसे इसमें तो होता है पहले जितना ही खर्चा हो, उसमें होगा खर्चा दस परसेंट कम हो जाए, खर्चा बीस परसेंट बढ़ जाए। क्लियर? इस तरह की लैंग्वेज वहां पर यूज होगी। और कल वाली क्लास में हम बेसिक वन का पार्ट टू करेंगे। धीरे धीरे आराम आराम से बढ़ते हैं। कोई आपकी क्वेरी हो वो आप पूछना। छोटे छोटे पार्ट्स के अपन क्लासेस बनाते हैं जिससे कि सभी बच्चे आसानी से समझ सकें। तो आपको आगे की तैयारी करनी है, आप प्रैक्टिस करते रहें जहां से भी आपको बुक मिले, और परसेंटेज को पूरा स्ट्रॉन्ग करें। नई नई टेक्निक हो, ऐसी आपको जो टेक्निक मिल रही है ऐसे ही यूज करना चाहें ऐसे कर लें, और शॉर्टकट आप और शॉर्ट बनाएं, जितना हो सके उतना कम समय में करें तो चीजें आपको समझ आ जाएंगी। क्लियर है? आप चाहोगे तो कल वाली क्लास में एक बार मैं वापस इसको रिपीट कर दूंगा, अगर आप कमेंट बॉक्स में डाल देना, मैं थोड़ा सा और रिपीट करके आपको वापस एक रिवीजन टाइप ले लेंगे। क्लियर? तो फिर कल मिलते हैं नई क्लास के साथ, वही परसेंटेज के साथ। Okay, bye bye.